Hello friends, welcome to YouTube channel 4apki Success। Good evening. चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं और आज के इस वीडियो में आपका जो टॉपिक चल रहा था सेल टॉपिक, उसका यहाँ पर टेस्ट होने वाला है। कल वाले वीडियो में मैंने आपको बता दिया था कि आपका जो सेल टॉपिक है इसके तीन पार्ट्स मैंने आपको करवा दिए हैं, तो इन तीनों पार्ट्स का कल आपको टेस्ट होने वाला है। I hope आप अच्छे से पढ़ के आए हो, समझ के आए हो तीनों पार्ट्स को। तो आपको हर क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करते हुए चलना है और वीडियो कंप्लीट होने के बाद में आपको कमेंट करके अपना स्कोर भी बताना है कि यहाँ पर आपका क्या स्कोर रहना है। ईमानदारी के साथ में आपको अपना स्कोर बताना है, तभी हमें पता चलेगा कि क्वेश्चंस का जो लेवल है वो कम करना है या फिर हाई करना है। तो अपना स्कोर यहाँ पर आपको ज़रूर बताना है। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और यहाँ पर मैं आपके लिए थर्टी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आई हूँ जो पिछले एग्जाम में बार बार रिपीट हुए हैं और आने वाले एग्जाम के लिए भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आपको टेस्ट पूरा देना है। ओके, तो चलिए यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट यहाँ पर है, निम्नलिखित में से कौन सी कोशिका कोशिकीय श्वसन के लिए उत्तरदायी है? ऑप्शन दिए गए हैं केंद्रक, गोल्जी बॉडी, माइटोकॉन्ड्रिया और लयकाय। तो देखिए यहाँ पर जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा माइटोकॉन्ड्रिया। तो यहाँ से ऑप्शन आपका सी बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, एकल कोशिकीय प्राणियों में जीवन की समस्त जैविक क्रियाएं जैसे पाचन, श्वसन और जनन कितनी कोशिकाओं द्वारा किए जाते हैं? तो देखिए एकल कोशिका प्राणी में आपको यहाँ पर पूछा गया है, उनमें जो पाचन की क्रिया, श्वसन क्रिया, जनन की जो क्रियाएं होती है वो कितनी कोशिकाओं के द्वारा होती हैं। तो देखिए क्वेश्चन में आपको आंसर मिल गया है, तो ये हो जाएगा एक कोशिका से। किससे होता है? एक कोशिका से। तो ऑप्शन आपका बी यहाँ पर बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किसके मध्य सिनेप्स अंतराल स्थित होता है? तो किसके मध्य स्थित होता है जो सिनेप्स अंतराल होता है वो? तो देखिए ये होता है कहाँ पर? दो तंत्रिका कोशिकाओं के बीच में। तो यहाँ से ऑप्शन आपका ए बिल्कुल राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक विशेष कार्य करने वाले समान कोशिकाओं के समूह को क्या कहते हैं? तो देखिए एक विशेष कार्य को करने के लिए जो समान कोशिकाएं होती हैं उनका जो ग्रुप होता है उसको क्या बोलते हैं? तो देखिए ये बोला जाता है उत्तक यानी कि टिश्यू। तो यहाँ से ऑप्शन आपका डी राइट हो जाएगा। इस समूह को क्या बोलते हैं, ग्रुप्स को क्या बोलते हैं? तो उसको टिश्यू बोला जाता है, उत्तक कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, एक कोशिकीय जीव किससे प्रजनन करता है? तो देखिए जो एक कोशिकीय जीव होता है वो प्रजनन किस कैसे करता है? तो देखिए ये प्रजनन करता है कैसे? कोशिका विभाजन के द्वारा। तो यहाँ से ऑप्शन आपका बी राइट हो जाएगा क्योंकि इसमें एक ही कोशिका होती है और कोशिका विभाजन के द्वारा ही वो प्रजनन करता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, निम्नलिखित में से किस कोशिका अंग में पायरुविक अम्ल टूटकर कार्बन डाइऑक्साइड जल तथा ऊर्जा में परिवर्तित हो जाता है? तो ये कौन से कोशिका अंग में होता है, यहाँ पर आपको बताना है। तो यहाँ से आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा माइटोकॉन्ड्रिया। तो यहाँ से ऑप्शन आपका बी बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। यदि माइटोकॉन्ड्रिया काम करना बंद कर दे तो कोशिका में कौन सा कार्य नहीं होगा? तो देखिए जो माइटोकॉन्ड्रिया होता है अगर वो खराब हो जाए, काम करना बंद कर दे, तो कोशिका में ऐसा कौन सा कार्य है जो पूरा नहीं होगा? तो देखिए ये नहीं होगा कौन सा, भोजन का जो ऑक्सीकरण होता है वो कार्य बंद हो जाएगा, काम नहीं होगा। तो यहाँ से जो ऑप्शन आपका सी है वो राइट हो जाएगा, भोजन का ऑक्सीकरण। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन है, कौन सा कोशिकांग प्रोटीन संश्लेषण में प्रमुख भूमिका निभाता है? तो ये कौन सा कोशिकांग है जो कि प्रोटीन संश्लेषण का काम करता है, उसमें प्रमुख भूमिका निभाता है? तो यहाँ से आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम एवं राइबोसोम। कौन सा है? एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम एवं राइबोसोम क्या करते हैं? प्रोटीन संश्लेषण में प्रमुख भूमिका निभाते हैं। तो यहाँ से ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। और फ्रेंड्स ये सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अच्छे लेवल के क्वेश्चन है। ओके, आपकी एग्जाम में बार बार रिपीट होते हैं, तो आपको जो है वीडियो को पूरा देखना है, टेस्ट यहाँ पर कंप्लीट आपको देना है। चलिए नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्वार कोशिकाएं डैश को घेरते हैं। तो किसके, किसको घेरते हैं? जो द्वार कोशिकाएं होती हैं वो किसको घेरती हैं? तो देखिए ये घेरती हैं किसको? रंध्र को। यहाँ से जो ऑप्शन आपका बी है वो राइट हो जाएगा, रंध्र। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, सहचर कोशिकाएं निम्नलिखित में से सिर्फ किसमें होती हैं? तो देखिए जो सहचर कोशिकाएं होती हैं वो किसमें उपस्थित होती हैं? ऑप्शन आपको दिए गए हैं एंजियोस्पर्म, टेरिडोफाइट्स, जिम्नोस्पर्म और ब्रायोफाइट। तो किसमें उपस्थित होती हैं सहचर कोशिकाएं? तो देखिए ये होती है किसमें? एंजियोस्पर्म में। तो यहाँ से जो ऑप्शन ए है आपका राइट हो जाएगा, एंजियोस्पर्म। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, निम्नलिखित में से किसके यानी कि किसे जीवन का भौतिक आधार माना जाता है? तो जीवन का भौतिक आधार किसे कहते हैं? तो देखिए ये कहा जाता है किसको? जीव द्रव्य को। तो यहाँ से ऑप्शन आपका बी राइट हो जाएगा, जीव द्रव्य। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, गोल्जी काय का प्रमुख कार्य है। तो देखिए जो गोल्जी बॉडी होती है, गोल्जी काय होता है, उसका मेन कार्य क्या होता है, मुख्य कार्य क्या होता है? ऑप्शन आपको दिए गए हैं श्वसन, पाचन रस उत्पन्न करना, कोशिका विभाजन शुरू करना, और फोर यहाँ पर है कोशिका के बाहर स्रावित पदार्थों को कोशिका झिल्ली के माध्यम से बाहर निकालना। तो देखिए जो गोल्जी बॉडी होता है उसका जो मेन कार्य होता है वो होता है कौन सा? कोशिका के बाहर स्रावित पदार्थों को कोशिका झिल्ली के माध्यम से बाहर निकालना, इसका मुख्य कार्य होता है किसका? गोल्जी का। तो ऑप्शन आपका डी राइट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, निम्नलिखित में से कौन सा कोशिकांग डीएनए रखता है? तो वह कोशिकांग आपको बताना है कौन सा है जो कि डीएनए रखता है, यानी कि उसमें डीएनए उपस्थित होता है। तो ये कौन सा कोशिकांग होता है? ऑप्शन आपको दिए गए हैं लाइसोसोम, सेंट्रियोल, गोल्जिका या फिर माइटोकॉन्ड्रिया। तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा सेंट्रियोल। ऑप्शन आपका बी राइट हो जाएगा। जो सेंट्रियोल होता है, कोशिकांग है, ये क्या करता है, उसमें डीएनए उपस्थित होता है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। संरचनाओं के कौन से युग्म प्राय पादप और जंतु दोनों कोशिकाओं में पाए जाते हैं? तो देखिए संरचनाओं के वो कौन से युग्म हैं जो कि पादप और जंतु कोशिका दोनों में ही उपस्थित होते हैं। तो यहाँ से जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा अंतर्ध्रुवी जालिका और कोशिका कला। ये दोनों किसमें पाई जाती हैं? पादप और जंतु कोशिकाओं में उपस्थित होती हैं। ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोग्राम्ड सेल डेथ का कोशिकीय आणविक नियंत्रण क्या कहलाता है? तो यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं आपको निक्रोसिस, एजिंग, डिसजनरेशन या फिर एपोप्टोसिन। तो देखिए यहाँ पर आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा एजिंग। तो ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा बी, एजिंग आपका यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, निम्न में से किस कोशिका द्रव्य कोशिकांग को यूकैरियोटिक कोशिकाओं के भीतर प्रोकैरियोटिक कोशिकाएं माना जाता है? तो ऑप्शन आपको दिए गए यहाँ पर लाइसोसोम, गोल्जिकाय, ग्लाइकोक्सीसोम या फिर माइटोकॉन्ड्रिया। तो यहाँ पर आपका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा माइटोकॉन्ड्रिया। ऑप्शन आपका यहाँ पर डी राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। और देखिए इन सभी क्वेश्चन की थ्योरी मैंने आपको स्टार्ट में करवा दी है तीनों पार्ट्स में, तो यहाँ पर आपको डिटेल से बताना कोई वो नहीं है, यहाँ पर आपका टाइम वेस्ट होगा। ओके, अगर आपको थ्योरी देखनी है तो आप तीनों पार्ट्स को जाकर के अच्छे से पढ़ सकते हैं, वीडियो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, कोशिका का जीवित अंश जीव द्रव्य कहलाता है, यह किससे बना होता है? तो देखिए कोशिका में क्या पाया जाता है, कोशिका द्रव्य पाया जाता है, और जो ये किससे मिलकर के बना होता है ये आपको बताना है। तो देखिए यहाँ पर जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कोशिका द्रव्य, केंद्रक द्रव्य और कौन सा है कोशिकांग। तो यहाँ से ऑप्शन ए आपका बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, फ्लोएम में सहचर कोशिकाएं किसमें पाई जाती हैं? तो देखिए फ्लोएम आप जानते हो, तो इसमें जो सहचर कोशिकाएं होती हैं वो किसमें उपस्थित होती हैं? तो देखिए यहाँ पर जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आवर्त बीजी। ऑप्शन आपका बी यहाँ पर राइट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, कोशिका में निम्न में से कौन सी पाचन थैली कहलाती है? कौन सी होती है पाचन थैली? आपको बताना, ऑप्शन दिए गए हैं माइटोकॉन्ड्रिया, गोल्जिकाय, राइबोसोम या फिर लाइसोसोम। तो देखिए यहाँ पर इस क्वेश्चन, ये क्वेश्चन आपको घुमाकर भी पूछा जा सकता है और देखिए ऐसे पूछा जा सकता है कि आत्मघाती थैली किसको बोलते हैं कोशिका की। तो देखिए ये बोलते हैं किसको? लाइसोसोम को। यहाँ से जो ऑप्शन आपका डी राइट हो जाएगा, लाइसोसोम। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से किस कोशिकांग को एटम बम कहते हैं? तो ये कौन सा कोशिकांग है जिसको एटम बम बोलते हैं? तो देखिए यहाँ पर ऑप्शन दिए गए अंतर्द्रव्यी जालिका, गोल्जिका, लाइसोसोम या फिर न्यूक्लियस। तो देखिए यहाँ पर जो राइट आंसर आपका हो जाएगा ये हो जाएगा लाइसोसोम। जो लाइसोसोम होता है इसको क्या बोलते हैं? एटम बम इसको बोलते हैं, साथ इसको आत्मघाती थैली बोलते हैं और पाचन थैली भी बोलते हैं। तो यहाँ पर सभी नाम आपको याद रखना है, ऑप्शन आपका सी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, कोशिकाएं जो द्वार कोशिकाओं से निकट रूप से संबंध और अंतर्विष्ट हैं, तो ये कौन सी हैं यहाँ पर आपको बताना है। तो ये है कौन सी? सहायक कोशिकाएं। तो यहाँ पर आपका जो ऑप्शन डी है वो राइट हो जाएगा, सहायक कोशिकाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, निम्नलिखित पोषकों में से कौन सा एक पौधों की कोशिका भित्ति का संरचनात्मक घटक है? तो ये कौन सा आता है यहाँ पर आपको बताना है। तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा मैग्नीज। कौन सा होता है? मैग्नीज। तो ऑप्शन आपका बी यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, एक मृदुतक कोशिका जो कि कोशिकीय अजैव पदार्थ संग्रहित करती है क्या कहलाती है? तो देखिए ये कहलाती है, क्या कहलाती है यहाँ पर? ऑप्शन आपका जो डी है वो राइट हो जाएगा, आइडियोब्लास्ट। क्या बोलते हैं इसको? आइडियोब्लास्ट इसको कहते हैं। तो यहाँ से ऑप्शन डी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, ज्ञात सबसे छोटा प्रोकैरियोटिक जीव है। तो ये कौन सा है सबसे छोटा प्रोकैरियोटिक जीव आपको पूछा गया यहाँ पर। तो देखिए यहाँ पर ऑप्शन दिया गया आपको माइकोप्लाज्मा, क्लोरेला, माइक्रोसिस्टस या फिर बैक्टीरिया। तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर है वो हो जाएगा माइकोप्लाज्मा, यानी कि ऑप्शन ए आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। जो माइकोप्लाज्मा होता है वो ज्ञात सबसे छोटा प्रोकैरियोटिक जीव होता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, सबसे बड़ा एककोशिकीय जीव है। तो एककोशिकीय जीव यहाँ पर आपको पूछा गया है सबसे बड़ा एककोशिकीय जीव कौन सा होता है? तो देखिए होता है कौन सा? एसिटेबुलेरिया। कौन सा होता है? एसिटेबुलेरिया। तो यहाँ पर ऑप्शन आपका डी राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, प्रोटीन संश्लेषण का प्लेटफॉर्म किसे कहते हैं? यानी कि जो प्रोटीन का संश्लेषण होता है वो कहाँ पर होता है, उसका प्लेटफॉर्म किसको बोलते हैं? तो ये होता है कहाँ पर? राइबोसोम में। तो यहाँ पर जो ऑप्शन ए आपका राइट हो जाएगा, प्रोटीन संश्लेषण का जो प्लेटफॉर्म होता है वो कौन सा होता है? राइबोसोम।
अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, वसा का संचय कोशिका का कौन सा अंग करता है? तो देखिए वसा का जो संचय करता है तो वो कौन सी कोशिका अंग करता है, तो ये आपको यहाँ पर बताना है। तो देखिए ये करता है कौन सा, गोल्जी का, यानी कि जो गोल्जी बॉडी होता है वो वसा का क्या करता है, संचय करता है। तो यहाँ से जो ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा कौन सा, गोल्जी का, यानी कि Golgi body, option B right है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकृति की सबसे बड़ी कोशिका है। तो आपको प्रकृति की सबसे बड़ी कोशिका बतानी है, सेल बतानी है कौन सी होती है। तो देखिए ये होती है कौन सी, शुतुरमुर्ग का जो अंडा होता है वह प्रकृति की सबसे बड़ी कोशिका होती है। कौन सा, शुतुरमुर्ग का अंडा। तो ऑप्शन आपका डी यहाँ पर बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, निम्नलिखित में से सबसे छोटी कोशिका है। तो देखिए यहाँ पर ऑप्शन आपको दिए गए हैं अमीबा, डब्ल्यूबीसी, माइकोप्लाज्मा या फिर आरबीसी। तो इनमें से आपको सबसे छोटी कोशिका बतानी है, सबसे छोटी कोशिका कौन सी होती है। तो देखिए आपकी होती है कौन सी, पीपीएलओ, यानी कि माइकोप्लाज्मा। यहाँ पर जो ऑप्शन आपका सी है वो राइट हो जाएगा, माइकोप्लाज्मा सबसे छोटी कोशिका होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है और आज का ये आपका लास्ट क्वेश्चन है, जिन प्राणियों में कोशिकाएं तीन भ्रूणी स्तरों में व्यवस्थित होती हैं उन्हें डैश कहते हैं। तो देखिए जो प्राणी होते हैं जिनमें कोशिकाएं जो होती हैं वो तीन भ्रूणी स्तरों में क्या होती हैं, व्यवस्थित होती हैं, स्थित होती हैं, तो इनको क्या बोलते हैं? तो देखिए इनको बोला जाता है त्रिकोरिक। क्या बोलते हैं, त्रिकोरिक। तो यहाँ से जो ऑप्शन ए आपका राइट हो जाएगा, जो यानी कि तीन भ्रूणों में ये स्थित होती हैं इनको हम त्रिकोरिक बोलते हैं। तो ऑप्शन आपका यहाँ पर ए बिल्कुल राइट है। ओके, तो फ्रेंड्स आज का वीडियो यहीं पर कंप्लीट होता है। मैं यहाँ पर आपके लिए थर्टी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आई थी जो बार बार एग्जाम में रिपीट होते हैं, जो पिछले एग्जाम में पूछे गए हैं। तो देखिए यहाँ पर हमने तीस क्वेश्चन यहाँ पर सोल्व कर लिए हैं। और देखिए यहाँ पर थ्योरी मैंने आपको नहीं बताई है क्योंकि थ्योरी मैंने स्टार्ट में ही बता दी है, तीन पार्ट्स मैंने आपको थ्योरी के करवा दिए हैं। तो बार बार थ्योरी बताने पर आपका टाइम भी वेस्ट होगा क्योंकि अब ज़्यादा टाइम आपके पास बचा नहीं है, तो आप थ्योरी वहाँ से पढ़ सकते हैं, आपको सभी वीडियो प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। ओके, तो देखिए आपको वीडियो पसंद आया है, इंपॉर्टेंट आपको क्वेश्चन लगे हैं तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के पास में शेयर करना और लाइक करना। Okay friends, thank you.